रिट परिक्षा आनियमित्ता के मामले में हाली में बीजेपी की ओर से लगातार विरोत प्रदेशन किया जा रहा है और इस पूरे प्रक्रण की जाज सीबिया इसे कराने की मांग भी की जा रही है कल इसी सिले में जब प्रदेशन हुआ था गांधी सर्गिल पर परसो यूवा मोर्चा के जो कारी करता थे उनको पर लाठी चार्ज हुआ लेकिन आज आकस्मिक रूप से बीजेपी से यूवा मोर्चा से जुड़े कुछ पदा दिकारी यहां पूर्व शिक्षा मंत्री और क प्रदेश अद्यक्ष गोविन सिंग डोटासरा के जो सरकारी निवास है वहाँ पर आये और यहां पर नाथी का बाढ़ा लिक कर चले गए एसी ही घटना जो डोटासरा है उनके जो निवास है पेत्रक निवास है महाँ पर भी घटना हुई तिए और आज बहरी दोफर में यह कालिक से नाथी का वाड़ा लिख कर गए है एक एक यह घटना करी युवा मोर्चा की जुड़े कारे करता थे वो यहाँ पर आए भाच्पा से जुड़े उन्होंने बकाया था साथ में पूरी तयारी के साथ आये आप देख सकते हैं यह पेंट लेकर आए है काले कलर का ज यहां पर यह घटना करम करके गए और तुरंत यह लिखने के बाद तो तमाम सावान था जो साथ में लेकर आये थे वह यहां पर ही फेक कर चल दिये कुल मिलाकर जब तक सुरक्षा गाड़ों को इसकी जानकर ही मिलती जब तक यह पूरा घटना करम हो चुका था आप देख अउठता है जो साफ तोर पर यहां की शुरक्षय व्यावसता पर सवाल उठाते हैं देख सकते हैं का रिक पोतध के यहांपर गए है कर निकाय्त के फिर सबिना कंघरोड़ी नीके यहां से चल दिये केमरा परसं flipped के के निवास के बाहर काले रंग से नाथी का बाड़ा लिखने के बाद भाच्पा से जुड़े यह तमाम जो कारी करता है यहां पर प्रदेश भाच्पा मुख्या ले आ करता गये किस तरह लेते हैं आप देखिए भारती जनता युवा मोर्चा जो है वह 26 लाख अभ्यर्थी जो रीट के हैं उनका रिप्रेजेंट कर रहा है उनके लिए सडकों पर है और जबता किया है सरकार सीब्याई की जाच नहीं करती है तब तक हम सडकों पर रहेंगे लड़ते रहेंगे और कॉंग्रेस सरकार जो है उसका विरोत प्रदर्शन करते रहेंगे आज 26 लाख अभ्यर्थियों की मांग युवा मोर्चा के कारिकरता सडकों पर रहकर कर रहे हैं यहां कितना उच्च कर रहे हैं तरीके से कारवाई हुई जो लोग थे आप गये थे कालिक के कुछ निशान आपकी पैंट में भी है क्या इस प्रकार की कारवाई तुरंद आप करके आए मकसद एक ही है यह गोंगी बेरी सरकार को जगाना दो दिन पहले हम युवा मोर्चा के कारेकरता श्यांतिपूर्ण तरीके से मुख्यमनत्री आवास का गेराव कर रहे तो हमारे सबी कारेकरतां के उपर लाटी चार्ज किया इसके विरोध में हमने कल रात तरी को गोंगी बोटा श्यांस राके सिक्कर नवास पर विरोध परदरसं कर उनकी जो दिवारे थे उन पे ना agree पर परेशान कर रहा है उसको आने वाले समय में इसका जबाद देना पड़ेगा सीकर से आये हैं यहां पर यहां पर प्रदेश मंत्री तो आप देख सकते हैं तमाम निशान यह उस बात का सबूत है कि अपना जो विरोध है गोविन सिंग डोटा सरा के घर के बाहर यह लोग जाहिर करके आये है निश्चित तोर पर सीकर में जो गटना होई उसके बाद आज यहां पर जेपूर पोच करें उन्हों अपने विरोध जाहिर कराए लेकिन लोगतंत्र में विरोध जाहिर करने के कई तरीकी होते है चुकि यूवा मोर्चा है और यूवा मोर्चा ने यह तरीका अपनाया है केमरा परसन पीजेंद्र के साथ यूश शर्मा एटीवी भारत जेपुर